यह मोलका की अगनी जो है बहुत पवित्र होती है यदि किसी के उपर कोई तंत्र प्रयोग हुआ हो को इमारण प्रयोग दूरा उन कि शांति वह होलिका के अगनी में उस्तमे जो जू क्सिया त्वान्त्रिक जो प्रयोग बतलाते हैं Speech आधार पर करके उनकी शांती प्राप्त की जाशक्ति दूसरा बैदिक परंपरा के अंतरगत नौग्रह की सांती जो है खोलिका की अगनी में हम करते हैं गिनौग्रह हमारे अनकूल नहीं है अच्छे फल नहीं दे रहे हैं तो हमको नौग्रह की शमागरी थोड़ी-थोड़ी इकठा कर लीनी चाहिए सुर्य के लिए जैसे है कि जेहूं चंद्रमा के लिए चावल मंगल के लिए जो है लाल मसूर की दाल बुद्ध्ध के लिए हरामों ब्रहस्पती के लिए चने की दाल सुक्र के लिए एक चीनी या गुड़िया मीठा, सनी के लिए काला तिल, राहु के लिए जो है कुसा, राहु के लिए जो है दुरवा, केतु के लिए कुसा, इन समिधन चीजों को एक विकठा करके थोड़ा-थोड़ा, एक लाल बस्त में रख करके, साथ वार उसके उपर से उतार करके जिस समय होलिकाक्यकनी प्रजुलित हो उसमें डाल देना चाहिए डाल देने से नोग्रह की शान्ती होती है जैविश्वना